Hey, what's up everybody? My name is Karan and welcome back to my channel again. My channel name is Gyan TAPRI. आशा करता हूँ आप लोग बहुत बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, अपना अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। तो देखो यार, comedk को लेकर काफ़ी सारे बच्चों की क्वेरीज आ रही है, काफ़ी सारे पेरेंट्स के भी मेरे पास डाउट्स आए हैं कि कहाँ एडमिशन और किस तरीके से एडमिशन प्लान करें, अगर रैंक अच्छी नहीं है तो क्या पॉसिबिलिटीज़ बन सकती है। बहुत सारे लोगों ने मैसेजेस भी भेजे हैं कि ये काउंसलर इतने पे एडमिशन करवा रहे हैं, ये इतने पे एडमिशन करवा रहे हैं। तो इसी पे बहुत डिटेल में मैंने एक वीडियो बनाया है, उसको देखकर आपको मोटा-मोटा ये समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से अगर आप management quota के थ्रू प्लान भी कर रहे हैं एडमिशन, तो आगे का प्रोसेस आपको किस तरीके से चलना है। तो लेफ्ट में आपको कुछ चीज़ें दिखाता हुआ चलूँगा जिससे आपको थोड़ा सा और आइडिया हो जाएगा। तो देखो यार, यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें खासकर दिख रही होंगी। सबसे पहले मैंने कोशिश की है कि आपको यहाँ पे चीज़ें दिख जाएँ। तो अगर आपको ये दिख रहा है तो यहाँ पे आपको आर वी सी ई का ये दिख रहा होगा, R V college of engineering. देखो अब पहली चीज़ सब, सबको आर वी में एडमिशन चाहिए। जिसने भी comedk का फॉर्म भरा है तो उसके बैक ऑफ द माइंड में यही है कि आर वी में एडमिशन उसको मिल जाए। तो सबसे पहले जब भी आप काउंसलर से बात करें तो आप बात करिए कि कॉलेज का कोड कौन सा है। अब आपको पता है कि आर वी के भी आर वी सी ई है, आर वी का एक मैनेजमेंट वाला कॉलेज है, तो दो कॉलेज। तो बहुत बार जब काउंसलर से आप लोग बात करते हैं तो आप लोग ये बात करना भूल जाते हैं, आप लोग बोलते हो बस आर वी में एडमिशन दिलाना, और वो आपका इसमें फ़ायदा उठा लेता है और आपको बोलता है कि ठीक है आपका एडमिशन हो जाएगा। और लास्ट ईयर क्या हुआ कि आर वी में आपका एडमिशन तो हो गया, लेकिन बाद में पता चला वो आर वी का एक जो मैनेजमेंट वाला जो कॉलेज है, आ, वो दूसरा कॉलेज जो है उसमें उनका एडमिशन उसने करवा दिया और बाद में बोल पैसे उसने ले लिए <coughs> और कॉलेज किसी और कॉलेज में उसने उसका एडमिशन करवा दिया। तो ठीक है, तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। तो जब भी आप management quota की अगर बात कर रहे हो तो management quota में सिंपल सा सबसे पहले कोड पूछ लो। आरवी का जो कोड है E zero nine five, hopefully अब तक आप लोगों को पता चल गया होगा। जिसको अभी भी एडमिशन लेना है वो ये ध्यान रख ले। अब दूसरी चीज़ है, तो थोड़ा सा अगर आप जूम करके देखोगे तो ये आरवी की ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने उठाया है। तो अब यहाँ पे देखोगे तो कंप्यूटर साइंस का यहाँ पे कितनी टोटल फीस दी है उन्होंने, सिक्सटी फोर लैक्स उन्होंने बताई है चार साल की, जिसमें वन टाइम जो आपको और नॉन रिफंडेबल जो अमाउंट है वो है बीस लाख का, और बाकी आपकी जो फीस है जो भी है ईयरली ट्यूशन फीस और सब मिला के आपको total fees for the programme आपको चौंसठ लाख की पड़ जाएगी। ठीक है भाई। अब अगर आपको कोई काउंसलर कह रहा है कि वो आपका एडमिशन सत्तर में करा देगा या सत्तर तक अगर कोई मांग रहा है, तो इस सिनेरियो में पॉसिबिलिटी बनती है कि वो आपको सच बता रहा हो, ठीक है। क्योंकि ऑलरेडी जब कॉलेज चौंसठ लाख ले रहा है और वो आपका एडमिशन के लिए अगर चार पाँच लाख रुपए ऊपर मांग रहा है तो दैट इज़ फेयर इनफ. अब चौंसठ लाख की जगह कोई आपको बोल रहा है कि वो आपका एडमिशन चालीस लाख में ही करा देगा, ठीक है, और आपको खुश होगा कि भैया तो हो मेरे तो पैसे बच गए। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि वो आपका आरवी में तो करवा देगा, लेकिन आरवी की अब वो सीएस ब्रांच आपको वहाँ पे नहीं मिल रही होगी। तो एक मोटा मोटा ध्यान ये रखना है हमको, जब कॉलेज ही खुद इतने पैसे चार्ज कर रहा है तो जो आपका एडमिशन करवा रहा है ऑब्वियसली वो कुछ अपना थोड़ा बहुत कमीशन बनाएगा, थोड़ा बहुत जो भी बनाएगा, तो वो कम से कम दो से चार लाख रुपए आपको ऊपर ही बताएगा। अब इसमें आप कहोगे कि तो भैया लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। देखो, अगर आपने सीट मैट्रिक्स देखी होगी तो आरवी में भी सीट खाली है, बीएमएस में भी सीट खाली है, और इस तरह बहुत सारे कॉलेजेस में खाली है, ठीक है। तो अब ये सीट्स कहाँ जाएंगी? इसमें से बहुत सारी सीट्स अब जाएंगी management quota में, ठीक है। अब management quota में जैसे ही सीट चली जाएंगी तो वहाँ पे बहुत सारे लोगों को एडमिशन लेना होगा, ठीक है। तो जब बहुत सारे एडमिशन लोगों को एडमिशन लेना होगा तो उसमें आपको एक ऐसे पर्सन की ज़रूरत पड़ती है जो आपका एडमिशन, जिसके ऑलरेडी जो बैंगलोर में हो, जिसके कॉन्टैक्ट्स बैंगलोर में हो, और जो आपका जो एडमिशन है वो सीधा सीधा वो कन्वर्ट करवा ले। तो उस केस में जो काउंसलर हैं वो बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल वहाँ पे प्ले करता है, ठीक है। चलो थोड़ा सा और नीचे जाता हूँ। अब देखो दूसरा कॉलेज है अपना बीएमएस। तो बीएमएस की अगर वेबसाइट पे जाओगे तो उन्होंने साफ-साफ वहाँ पे दिया हुआ है कि आपको एनुअल फीस कितनी लगने वाली है, ठीक है जी। अगर बीएमएस में कंप्यूटर साइंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर लो तो seven point five into four आप कर लो तो लगभग तीस लाख आपको साल के पड़ेंगे और आपको बीएमएस की कंप्यूटर साइंस में एडमिशन आपको मिल जाएगा। अगेन इसमें भी आपको किसी ऐसे पर्सन की ज़रूरत है जो आपका सीधा एडमिशन वहाँ पे लेके जाए और आपको एडमिशन करवा दे, ठीक है। तो इसके लिए जैसा मैंने पहले भी एक पर्सन का नंबर दिया था शाश्वत का, तो अगर आप उनसे जुड़ना चाहते हैं तो उनका नंबर आपको दिख रहा होगा, वैसे नहीं भी अगर दिख रहा है तो पुराने वीडियो से मैंने नंबर दिया, यहाँ पे मैं फ्लैश कर दूँ, तो एक बार आप उनसे कंसल्ट कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि नहीं this is the right person, क्योंकि लास्ट ईयर से वो काफ़ी बच्चों को उन्होंने एडमिशन करवाए हैं, तो देन यू कैन प्लान कि आप उनसे मिलें और फिर अपना एडमिशन आप प्लान कर सकते हैं। तो ये मोटा मोटा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये बीएमएस के management quota की फ़ीस यहाँ पे दी हुई है, ठीक है।
कोड क्या है कॉलेज का? ई ज़ीरो टू सेवन। थोड़ा सा नीचे जाता हूँ भाई, अब बात कर लेता हूँ M S R I T की। एम एस आर आई टी का कोड क्या है? ई ज़ीरो डबल सेवन, ठीक है। अगर रमैया में भी अगर आप एडमिशन प्लान कर रहे हो तो ऑन एन एवरेज लगभग अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पे फीस लग रही है बाईस लाख रुपए आपको डोनेशन देने हैं और टू पॉइंट थ्री फाइव इंटू जो आपकी चार साल की फ़ीस है वो आपको देनी है। इसी तरह बाकी कॉलेजेस का भी आप देख लो। कंप्यूटर साइंस के लिए अगर आप देखोगे तो कंप्यूटर साइंस के लिए लगभग आपको पच्चीस लाख रुपए से ज़्यादा आपको देने पड़ेंगे, चालीस लाख रुपए, और टू पॉइंट थ्री को इसको आप फोर से इंटू कर लो, ठीक है, लगभग पचास लाख रुपए आपको कंप्यूटर साइंस में आपके लग जाएंगे। थोड़ा सा और नीचे करा देता हूँ, दयानंद सागर का भी उन्होंने मेंशन किया हुआ है, तो दयानंद सागर का इतना पैसा इसमें लग जाएगा, ठीक है। एन आई ए का भी देख लो कि क्या लाइन क्या है एन आई एन आई का सिनेरियो, तो एन आई ए का ये रहा। एस आई टी टुमकुर का देख लो, उसका ये रहा। तो इस तरीके से आपकी निट्टी मीनाक्षी का भी देख लो, ये हालांकि पुराना है लेकिन अभी भी उनकी वेबसाइट पे यही है। तो देखो, कहने का मतलब ये है कि ऑप्शंस हैं, अगर आपके पास पैसे हैं तो ऑप्शंस अभी भी बहुत सारे हैं, और अगर आप management quota अफोर्ड कर सकते हो तो अभी भी आप टॉप कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो। कंडीशंस में ये यही है कि आपको उसमें बहुत स्मार्टली काउंसलर को चुनना पड़ेगा, उसके हिसाब से प्लान करना पड़ेगा, और अगर उसमें कोई इशू है तो आपको वो क्रॉस वेरीफाई करना पड़ेगा कि वो बंदा आपका एडमिशन कराने लायक है कि नहीं। तो that's all from my side guys. काफ़ी सारे बच्चों के और पेरेंट्स से कंसर्न्स आ रहे थे कि हमसे पैसे ले लिए हैं, ये हो गया है, वो हो गया। तो बहुत अच्छे से आप सीख लें, समझ लें, उसके बाद ही अपना कॉलेज चूज़ करें, उसके बाद ही किसी को पैसे दें, उससे मिल लें उस बंदे से, और फिर फाइनल जाके कॉलेज में अलॉटमेंट लेटर ले ले लें और उसको पैसे दे दें। एक चीज़ मैं इसमें और बोलूँगा कि इस तरीके से मत सोचें कि चलो हमको अलॉटमेंट लेटर मिल गया तो अब हम इसको पैसे नहीं देते हैं। उसके पीछे रीज़न क्या है? उसके पीछे रीज़न ये है क्योंकि जो बंदा आपको अलॉटमेंट लेटर दिला सकता है तो उसके ऑलरेडी बहुत अच्छे कॉन्टैक्ट्स कॉलेज में हैं और आपको उसी शहर में चार साल रहना है। तो इन सब चीज़ों में आप ना पड़ें, जो एक क्लियर आपने बात की है उससे क्लियर क्लियर चीज़ें रहें। तब तक के लिए, अब तक के लिए यही मेरा सजेशन है। That's all from my side guys. जुड़ना चाहते हैं counselling के लिए, मेंटरशिप के लिए, आप जुड़ सकते हैं हमसे भी। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, and as always God bless you all.